आज हमारे काफ़ी व्यूअर्स ने एक जेनरिक क्वेरी सबने डाली है। क्वेरी क्या है? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि सबने ये पूछा कि nifty बैंक क्लोज हो रहा है, आपका last trade price दिखा रहा है 34692, जब पाँच मिनट बाद एवरेज क्लोजिंग का नंबर आता है 34558, ये डेढ़ सौ रुपये का गैप क्यों हो गया? सब लोगों की क्वेरी है ये, और ये जेन्युइन क्वेरी है, काफ़ी लोगों को नहीं पता होता है। देखिए, मार्केट हमेशा जो Closing price आती है, और ये ऑप्शन और फ्यूचर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है। क्यों? क्योंकि सेटलमेंट आपका हमेशा average closing price पे होता है। तो इसीलिए आपने नोटिस किया होगा कि मार्केट आपका किसी भी लेवल पे क्लोज हो, आपके ऑप्शन का प्राइस हमेशा कुछ ना कुछ अलग दिखाई दे रहा होता है। क्यों? क्योंकि लास्ट थर्टी मिनट्स में वो एवरेज प्राइस कैलकुलेट करते रहता है। एक्सपायरी के दिन की बात हो गई है, लेकिन नॉर्मल दिन में वो प्राइस के संग मूव करते रहता है। तो आज क्या हुआ, लास्ट थर्टी मिनट्स में ऊपर की तरफ की बहुत रैली आई, क्योंकि शॉर्ट कोई कर नहीं रहा था, एंड ऊपर में जिनको भी ट्रेड्स काटने थे, जो लोग शॉर्ट में फंसे हुए थे, वो उनको बहुत ऊपर के प्राइस मिल रहे थे। वॉल्यूम बहुत कम था, तो नीचे के प्राइस में ज़्यादा वॉल्यूम हुआ, ऊपर के प्राइस में कम वॉल्यूम हुआ, इसलिए एवरेज आपका नीचे का आ गया। ये फर्स्ट चीज़ हो गई एवरेज की। इसका इफेक्ट क्या होता है? देखिए, इफेक्ट सबसे समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है। मंडे जब मार्केट खुलेगा, खुलने के पहले ही अगर अपने आपका अगर सी कैरी फॉरवर्ड होगा nifty या BankNifty का, तो आप देखिएगा आपका जिस प्राइस पे आज क्लोज हुआ है उससे दो तीन रुपया नीचे या कुछ रुपया नीचे ही आपको दिखाएगा आपका option price without market opening he. And अगर आपका पी है तो दो तीन रुपया ऊपर दिखाएगा विदाउट मार्केट ओपनिंग। ये चीज होगी, क्यों होगी? क्योंकि आपका average closing price जो है वो नीचे आया है, एंड इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से जो कंप्यूटेशन चेंज होगा वो आपका रिफ्लेक्ट करेगा मंडे मॉर्निंग को। तो ये हो गया, आपको समझना जरूरी है। दूसरी चीज ये कि अगर गैप अप या गैप डाउन होता है, उसके कारण इसका इफेक्ट तो थोड़ा बहुत नलीफाई होता है या कैस्केडिंग होकर और बड़ा हो जाता है, बट जनरली ये इंपैक्ट आता है। तो जब भी market last half an hour में बड़ा मूवमेंट देगा, इस तरह का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा।